Hello friends, welcome to the Success Kendra. Friends, इस वीडियो में हम लोग 67th bpsc pt exam के लिए एडुटेरिया का जो नया ऑफलाइन टेस्ट सीरीज स्टार्ट किया गया है उसका टेस्ट नंबर वन इस वीडियो में हम कवर करेंगे। देखिए फ्रेंड्स, टेस्ट नंबर वन जो है 27 फरवरी 2022 को संपन्न हुआ है। पहले जो एडुटेरिया का ऑफलाइन टेस्ट सीरीज चल रहा था वो कोरोना के कारण उसको स्थगित कर दिया गया था और एक फ्रेश नया टेस्ट सीरीज पाँच टेस्ट का टेस्ट सीरीज स्टार्ट किया गया है। पहला टेस्ट 27 फरवरी 2022 को हुआ है, तो उसी टेस्ट सीरीज में जो प्रश्न थे उनको इस वीडियो में हम कवर करेंगे। चैनल पर पहली बार अगर आप आए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को जरूर दबा लीजिएगा, ताकि जब भी इसी तरह का कोई भी इंपॉर्टेंट वीडियो बीपीएससी से संबंधित अपलोड किया जाए तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंच जाए। तो चलिए फ्रेंड्स, बिना देरी किए हुए आज का सेशन स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड्स प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा। फ्रेंड्स, टेस्ट नंबर वन का पहला प्रश्न देखिए। पहला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किस पालवंशी शासक ने मुंगेर को अपनी राजधानी बनाया। देखिए फ्रेंड्स, आप कोशिश करेंगे पाँच से सात सेकंड के बीच में अपना आंसर चुन लेने के लिए। उसके बाद जो भी करेक्ट आंसर होगा पूरी डिटेल में मैं आपको बता दूंगा। तो राइट आंसर इसका हो जाएगा आपका देवपाल, ऑप्शन नंबर ए। देखिए देवपाल जो थे इन्होंने उदंतपुरी के प्रसिद्ध बौद्ध मठ का निर्माण करवाया था। जावा के शैलेंद्र वंशी शासक बालपुत्र देव के अनुरोध पर देवपाल ने उन्हें नालंदा में एक बौद्ध विहार बनवाने के लिए पांच गांव दान दिए थे। तो इन सब पॉइंट्स को ध्यान रखिएगा। पाल वंश का संस्थापक कौन था? गोपाल था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, दूसरा प्रश्न कि निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है। इसमें से सुमेलित नहीं पूछा गया है। तो देखिए इसमें से सभी के सभी जो हैं सुमेलित हैं, तो उपर्युक्त में से एक से अधिक राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद देखिए सातवाहन कालीन प्रशासन में गौलमिक किस क्षेत्र के प्रशासन से संबंधित था? तो ये किससे था फ्रेंड्स? ये था राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, ग्रामीण क्षेत्र के प्रशासन से ये गौलमिक जो था यह संबंधित था सातवाहन कालीन प्रशासन में। उसके बाद देखिएगा कुंडलवन कश्मीर में आयोजित चतुर्थ बौद्ध संगति की अध्यक्षता किसने की थी? तो ये चतुर्थ बौद्ध संगति कश्मीर में कुंडलवन में आयोजित किया गया था कुषाण वंश के प्रसिद्ध शासक कनिष्क के शासनकाल में। ठीक है फ्रेंड्स, और इसकी अध्यक्षता किसने किया था? तो वसुमित्र ने किया था। ठीक है फ्रेंड्स, ध्यान रखेंगे। उपाध्यक्ष कौन थे? अश्वघोष थे। पहला बौद्ध संगति जो है उसकी अध्यक्षता महाकश्यप ने किया था। दूसरी बौद्ध संगति का अध्यक्षता सबाकामी ने किया था। तीसरी बौद्ध संगति की अध्यक्षता मोगलीपुत्र तिस्स ने किया था। तो सबको आप ध्यान रखेंगे। उसके बाद क्वेश्चन नंबर फाइव देखिएगा कि निम्नलिखित में से कौन से स्थान मौर्योत्तर काल के पश्चिमी बंदरगाह थे? तो देखिए पश्चिमी बंदरगाह और पूर्वी बंदरगाह दोनों याद रखेंगे। देखिए पूर्वी बंदरगाह पहले जान लीजिए, ये अरिकमेदु थे और ताम्रलिप्ति थी। और प्रश्न में पश्चिमी बंदरगाह पूछा गया जो कि भड़ौच और सोपारा था, तो एक से अधिक इसका राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद क्वेश्चन नंबर सिक्स देख लीजिएगा कि सूची एक को सूची दो से मिलान करना है। एक तरफ देवता है, दूसरी तरफ उनकी शक्तियां दी गई हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, इंद्र जो थे ये वर्षा के देवता थे, वरुण जो थे ये हो जाएंगे आपके जल के देवता, मारुत जो थे ये आंधी तूफान के देवता थे, और सोम जो थे ये वनस्पतियों के देवता थे। तो राइट आंसर इसका चार एक दो तीन हो जाएगा, ठीक है, चार एक चार एक दो और तीन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर सेवन है कि निम्नलिखित में से बुद्ध की कौन सी मुद्रा शांति, सुरक्षा, दयालुता एवं भय मुक्तता का प्रतीक है? तो टोटल दस बौद्ध मुद्राएं हैं। क्लियर है फ्रेंड्स? और ये जो पूछा गया प्रश्न में, इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा अभय मुद्रा, ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। उसके बाद देखिए वरद मुद्रा जो है, इस प्रकार की मुद्रा स्वागत, दया, अर्पण, ईमानदारी, दान, इन सब देने को प्रदर्शित करता है। और देखिए ज्ञान प्राप्त करने वाले समय को आ, समय जो मुद्रा थी वो थी भूमि स्पर्श मुद्रा। और ज्ञान प्राप्त करने के बाद जब उन्होंने अपना पहला धर्म उपदेश दिया था वो मुद्रा थी धर्मचक्र मुद्रा। तो सबको ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, गुप्त संवत और शक संवत के बीच कितने वर्षों का अंतर है? गुप्त संवत की स्थापना चंद्रगुप्त प्रथम ने तीन सौ उन्नीस बीस ईस्वी में किया था और शक संवत किसने किया था? कनिष्क ने किया था अठहत्तर ईस्वी में, ठीक है। तो इसको आप माइनस कर दीजिएगा, दो सौ इकतालीस वर्षों का अंतर था। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिएगा कि निम्नलिखित में से वह कौन सा स्रोत है जिसमें पाटलिपुत्र के प्रशासन का वर्णन है? तो ये है इंडिका, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, इंडिका मेगास्थनीज की लिखित पुस्तक है। उसके बाद देखिए गुप्त काल में राज्य के वर्गीकरण के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन बढ़ते हुए अनुक्रम में है? तो सही आंसर इसका क्या हो जाएगा? सही आंसर हो जाएगा ग्राम, उसके बाद वीथियां, विषय, शक्ति और राज्य। तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा इसका राइट आंसर। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिएगा कि ईरान के शाह और मुगल शासकों के बीच झगड़े का मुख्य वजह कौन सा था? तो देखिए ये झगड़ा का जो वजह था ये कंधार था। कंधार को अकबर ने पंद्रह सौ पंचानवे में जो है अपने अधिकार में ले लिया था और इसी के बीच जो है मुगलों के बीच और ईरान के जो शाह थे इनके बीच ये झगड़ा का कारण बना हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि पानीपत के तीसरे युद्ध के समय पेशवा कौन था? तो उस समय पेशवा कौन थे फ्रेंड्स? बालाजी बाजीराव थे। Option number C right answer हो जाएगा। और तीसरा युद्ध जो हुआ था पानीपत का ये सत्रह सौ इकसठ में हुआ था, अहमद शाह अब्दाली और मराठों के बीच में। इसमें मराठों की हार हो गई थी। उसके बाद देखिएगा कि खुद कास्त एवं पाही कास्त पदों का प्रयोग मुगल काल में किस अर्थ में होता था? तो ये मुगल काल में किसानों के लिए होता था। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, और लास्ट में आप सभी लोग अपना अपना स्कोर कमेंट करके बताइएगा। हम लोगों ने करीब सौ से अधिक वीडियो बीपीएससी के लिए कवर किया हुआ है। एडुटेरिया का टेस्ट सीरीज, दृष्टि आईएएस का टेस्ट सीरीज, आस्था का टेस्ट सीरीज, इन सबको कवर किया हुआ है। निम्नलिखित यात्रियों में से सबसे बाद में जो है कौन सा यात्री आया था? तो देखिए इसमें से तेरह सौ तैंतीस में इब्न बतूता आया था, ठीक है, मोहम्मद बिन तुगलक के शासनकाल में। उसके बाद शाहजहां के शासनकाल में ट्रेवनियर आया था, अलबरूनी जो है ये गजनवी के समय आया था, और मनुची जो है सबसे आखिरी में ये आया है सोलह सौ अंठावन में। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा।
उसके बाद देखिए कुतुबुद्दीन ऐबक की राजधानी कहाँ थी? तो कुतुबुद्दीन ऐबक की राजधानी लाहौर थी। लाहौर से राजधानी को दिल्ली किसने लाया था? तो इल्तुतमिश ने लाया था, ये भी ध्यान रखेंगे। उसके बाद देखिएगा कि शाह, शेर शाह ने किस शासक को पराजित कर हजरत आला की उपाधि धारण की थी। देखिए फ्रेंड्स, जहाँ एक्सप्लेनेशन की आवश्यकता नहीं है, जो चीज़ आप पहले से जानते हैं उन चीज़ों को मैं रिपीट नहीं करूंगा, आपका समय व्यर्थ नहीं करूंगा, ठीक है। आप बीपीएससी की तैयारी कर रहे हैं और निश्चित रूप से जो छोटी-छोटी पॉइंट्स है वो आप जानते होंगे। तो देखिए शेर शाह ने हजरत आला की जो उपाधि धारण की थी ये बंगाल के शासक नुसरत शाह को 1528-29 में पराजित करने के बाद जो है धारण की थी। उसके बाद शेर खां इसका पहले नाम था, शेर खां, और शेर खां से शेर शाह की जो पदवी है ये चौसा के युद्ध में जीतने के बाद किया था। चौसा के युद्ध किसके बीच हुआ था? हुमायूं और शेर शाह के बीच में पंद्रह सौ उनचालीस में। उसके बाद देखिएगा कि निम्नलिखित में से किसे जहांगीर ने इंग्लिश खां की उपाधि दी थी? तो ये दिया था किसको? तो हॉकिंस को। ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। हॉकिंस के बारे में आप जानते हैं। 1921-22 में अवध में कांग्रेस द्वारा शुरू किए गए एक्का आंदोलन का नेतृत्व किसने, किसने किया था? एक्का आंदोलन का नेतृत्व किया था किसने? मदारी पासी ने। उसके बाद देखिए आधुनिक काल में सबसे अंत में कौन सी कंपनी का भारत में आगमन हुआ था? तो सबसे पहले पुर्तगाली आए थे, फिर डच आए, फिर ब्रिटिश आए, फिर डेनिश आए, फिर फ्रांसीसी आए और आखिरी में आए थे स्वीडिश। तो राइट आंसर हो जाएगा स्वीडिश ईस्ट इंडिया कंपनी। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, उत्तरकालीन मुगल शासक ने, कौन सा उत्तरकालीन मुगल शासक था जिसने औरंगजेब द्वारा आरोपित जजिया कर को समाप्त किया था? तो ये जजिया कर को समाप्त कर दिया था किसने? जहांदार शाह ने। जहांदार शाह ने जो है विधिवत रूप से इसकी समाप्ति की थी, लेकिन पूर्णतः समाप्त किया था मोहम्मद शाह रंगीला ने। तो प्रश्न में जहांगीर, जहांदार शाह हो जाएगा इसका राइट आंसर। उसके बाद देखिए निम्नलिखित में से किस सिख गुरु ने हरमिंदर साहब स्वर्ण मंदिर का निर्माण करवाया था? तो फ्रेंड्स ये सिखों के पांचवें गुरु थे गुरु अर्जुन देव, इन्होंने ही करवाया था और गुरु अर्जुन देव ने आदि ग्रंथ की भी रचना की थी। उसके बाद देखिएगा कि जे वी पी यानी कि जे से जवाहरलाल नेहरू, वी से वल्लभ भाई पटेल और पी से हो जाएगा पट्टाभी सीतारमैया। ये जो समिति था उसका गठन किस वर्ष किया गया था? जे वी पी समिति का गठन तो 1948 में किया गया था और इस समिति ने जो है भाषा के आधार पर प्रांतों की गठन नहीं होनी चाहिए, इसकी इन्होंने सिफारिश की थी। उसके बाद देखिएगा कि भारत में हुए 1945-46 के आम चुनाव में बिहार में कांग्रेस को कितनी सीटें प्राप्त हुई थी? तो देखिए उस समय टोटल एक सौ बावन सीट पर चुनाव हुए थे और 98 सीट इसमें कांग्रेस को प्राप्त हुई थी।
उसके बाद देखिए निम्नलिखित में से किसने गांधी एवं इरविन को दो महात्माओं की संज्ञा दी? तो ये सरोजनी नायडू जी ने दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिएगा कि इंडिया अनरेस्ट पुस्तक के लेखक कौन थे? तो इंडिया अनरेस्ट को लिखा है किसने? वैलेंटाइन सिरोल ने। वैलेंटाइन सिरोल ने बाल गंगाधर तिलक को भारतीय अशांति का जनक कहा है। अगला क्वेश्चन देखिएगा कि निम्नलिखित युगों में से कौन सा सुमेलित नहीं है? तो देखिए इसमें से सभी के सभी सुमेलित हैं, सभी के सभी सुमेलित हैं। तो राइट आंसर इनमें से कोई नहीं हो जाएगा क्योंकि सभी सुमेलित दिए गए हैं। उसके बाद देखिए महात्मा गांधी ने कांग्रेस के किस अधिवेशन में कहा था कि गांधी मर सकते हैं परंतु गांधीवाद सदैव जिंदा रहेगा? तो इन्होंने ये कराची जो अधिवेशन हुआ था 1931 में, उसमें कहा था। टीपू सुल्तान ने बंगाल के किस गवर्नर के साथ श्रीरंगपट्टनम की संधि की थी? तो देखिए श्रीरंगपट्टनम की जो संधि थी ये सत्रह सौ बानवे में हुई थी और इसी संधि के तहत तीसरा आंग्ल मैसूर युद्ध समाप्त हुआ था और ये संधि हुई थी टीपू सुल्तान और लॉर्ड कॉर्नवालिस के मध्य में। ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, किस इतिहासकार ने बंगाल के 1765 से 1772 तक के शासनकाल को डाकू राज्य की संज्ञा दी है? तो फ्रेंड्स ये किसने दिया है? ये दिया है के एम पनिकर ने। के एम पनिकर एक भारतीय इतिहासकार हैं, ध्यान रखेंगे। निम्नलिखित में से कौन आत्मीय सभा के संस्थापक थे? आत्मीय सभा की स्थापना 1814-15 में राजा राम मोहन राय के द्वारा की गई थी। राजा राम मोहन राय ने 1828 में ब्रह्म समाज की भी स्थापना की थी। उसके बाद देखिए स्वामी सहजानंद सरस्वती का लोकप्रिय नाम क्या था? तो इनका नाम लोकप्रिय था Naurang Rai. Option number C सही आंसर हो जाएगा, ठीक है फ्रेंड्स। और स्वामी सहजानंद सरस्वती ने 1936 में अखिल भारतीय किसान सभा के पहले अध्यक्ष बने थे। उसके बाद देखिएगा कि निम्न में से किसका संबंध जस्टिस आंदोलन यानी कि न्याय आंदोलन से नहीं है, तो ये हो जाएगा किसका? इसमें से सी एन मुदलियार का है, टी एम नायर का है और पी त्यागराज का है, नारायण गुरु का नहीं है। ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। उसके बाद देखिए तथाकथित प्रथम स्वतंत्रता संग्राम न प्रथम न राष्ट्रीय न ही स्वतंत्रता संग्राम था, उपरोक्त कथन अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के संदर्भ में किसने कहा था बताइए? तो ये कहा था किसने? तो आर सी मजुमदार ने। ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा करेक्ट आंसर। निम्नलिखित में से किस आंदोलन के दौरान प्रथम बार वंदे मातरम का व्यापक स्तर पर प्रयोग किया गया था? तो फ्रेंड्स ये किया गया था बंगाल विभाजन के विरोध में जो स्वदेशी आंदोलन चला था उसी में। अगला क्वेश्चन देखिएगा कि नीचे दिए गए घटनाक्रमों पर विचार कीजिए तथा नीचे दिए गए कूट का प्रयोग करें, उन्हें कालक्रम में व्यवस्थित करें। तो देखिए बंगाल विभाजन 1905 में हुआ था। अब यहाँ पर देखिए कलकत्ता से राजधानी दिल्ली, ये उल्टा हो गया है, कलकत्ता से राजधानी दिल्ली स्थानांतरण हुआ था कब? तो 1912 में। घोषणा इसकी 1911 में कर दी गई थी, लेकिन 1912 में यह स्थानांतरित हुआ था, ध्यान रखेंगे।
विभाजन कांग्रेस का 1907 का सूरत अधिवेशन में, मुस्लिम लीग का गठन 1906 में। तो अब आप लोग इसको व्यवस्थित कर लेंगे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। इंडिपेंडेंट लेबर पार्टी यानी कि स्वतंत्र श्रमिक पार्टी की स्थापना किसने की थी? तो स्वतंत्र श्रमिक पार्टी की स्थापना जो है 1936 में बाबा साहेब अंबेडकर ने किया था। तो option number A right answer हो जाएगा। उसके बाद देखिए रामप्रसाद बिस्मिल और अशफाक उल्ला खां को फांसी किस षड्यंत्र केस के तहत दी गई थी? तो इनको दी गई थी फांसी काकोरी षड्यंत्र केस। अब इसका नाम रख के काकोरी ट्रेन एक्शन बदल करके कर दिया गया, काकोरी ट्रेन एक्शन। क्लियर है, ध्यान रखेंगे। और यह घटना जो है 9 अगस्त 1925 को घटित हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिएगा कि भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान आजाद दस्ता के कार्यों में क्या शामिल नहीं था? तो इसमें शामिल जो नहीं था वो था आपका अलोकप्रिय अधिकारियों की हत्या, ये इसमें शामिल नहीं था। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है किस वर्ष बिहार में प्रथम रेल मार्ग का निर्माण किया गया था? तो बिहार में प्रथम रेल मार्ग का निर्माण 1860-62 में किया गया था। ठीक है फ्रेंड्स, उसके बाद देखिएगा कि बिहार में, देखिए बिहार में पूछा गया है व्यक्तिगत सत्याग्रह के दूसरे सत्याग्रही कौन थे? पहले सत्याग्रही श्री कृष्ण सिंह थे, दूसरे सत्याग्रही अनुग्रह नारायण सिंह थे। 17 अक्टूबर 1940 को पवनार से महात्मा गांधी ने व्यक्तिगत सत्याग्रह आंदोलन शुरू किया था। इसके प्रथम सत्याग्रही विनोबा भावे थे। ठीक है फ्रेंड्स, और इसे दिल्ली चलो आंदोलन भी कहा जाता है। उसके बाद देखिए बिहार सरकार द्वारा हाल ही में अश्विन पोर्टल शुरू किया गया है जो संबंधित है, तो अश्विन पोर्टल जो है यह संबंधित है आशा कार्यकर्ताओं से। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, हाल ही में भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन इसरो और मैप माई इंडिया द्वारा लॉन्च किए गए स्वदेशी भू स्थानिक पोर्टल का नाम क्या है? तो फ्रेंड्स देखिए इसरो के नए अध्यक्ष अब बने हैं एस सोमनाथ। ठीक है, ध्यान रखेंगे। और ये जो पोर्टल है इसका नाम है भुवन। उसके बाद देखिए कौन सा राज्य सरकारी गोदाम से संबंधित जानकारी के लिए ई भंडारण व्यवस्था लागू करने वाला भारत का पहला राज्य बन गया है? तो ये पहला राज्य बन गया है बिहार। उसके बाद देखिए किस मंत्रालय ने व्यापक हस्तशिल्प समूह विकास योजना शुरू की है? तो यह है कौन सा? तो ये कपड़ा मंत्रालय है। उसके बाद देखिएगा कि भारत और निम्नलिखित में से किस देश के बीच समुद्री पर्यावरण में प्रवेश करने वाले प्लास्टिक से मुकाबला करने वाले शहरों पर समझौता हुआ है? तो ये भारत और जर्मनी के मध्य जो है समुद्री पर्यावरण में प्रवेश करने वाले जो प्लास्टिक है उनसे मुकाबला करने वाले शहरों पर समझौता हुआ है। उसके बाद देखिएगा कि अप्रैल 2021 में जारी विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक में भारत का स्थान, ठीक है, तो भारत का स्थान पूछा गया है। अच्छा, ये जारी कौन करता है? तो यह जारी करता है रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर्स। भारत का स्थान 142 है, प्रथम स्थान पर नॉर्वे है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि निम्नलिखित में से किसने सर्वश्रेष्ठ अभिनेता महिला श्रेणी में, ठीक है, अभिनेता या अभिनेत्री महिला श्रेणी में यहाँ लिख दिया गया है, राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार 2021 प्राप्त किया है। तो सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री कंगना रनावत को। और सर्वश्रेष्ठ अभिनेता पूछता तो मनोज बाजपेयी और धनुष को संयुक्त रूप से दिया गया है। उसके बाद देखिएगा कि पुरुषों की टेस्ट क्रिकेट में अंपायरिंग करने वाली पहली महिला अंपायर कौन बनी? तो ये क्लेयर पोलोसॉक बनी है, ये ऑस्ट्रेलिया की हैं। उसके बाद देखिएगा किस राज्य के राज्यपाल को वर्ष 2021 के लिए कलिंग रत्न पुरस्कार से सम्मानित किया गया? तो ये आंध्र प्रदेश के राज्यपाल हैं, इनका नाम है Vishwabhushan Harichandan, option number C. उसके बाद देखिए किस राज्य ने अगस्त 2021 में मुफ्त पानी पाने के लिए पानी बचाओ योजना शुरू की है? तो यह राज्य कौन सा है फ्रेंड्स? ये राज्य गोवा है। मैं आपके एक सेकंड का भी समय वेस्ट नहीं करूंगा, लगातार कंटिन्यू मैं आपको क्वेश्चन कराऊंगा। और फ्रेंड्स एक बार मैं आपसे रिक्वेस्ट कर देता हूं कि प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए और इसे शेयर कर दीजिएगा, किसी भी ग्रुप में कर दीजिए। भारत ने 1 से 13 अगस्त 2021 को किस देश के साथ संयुक्त सैन्य अभ्यास इंदिरा 2021 का बारहवां संस्करण आयोजित किया? तो ये नाम में ही आई से इंडिया, आर से रसिया, तो भारत और रसिया के बीच में, और इसका आयोजन रूस के वोल्गोग्राद में किया गया है। ठीक है, रूस के वोल्गोग्राद में इसका आयोजन किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि सोलहवां भारतीय यूरोपीय संघ शिखर सम्मेलन किस देश में आयोजित किया गया? तो ये किया गया पुर्तगाल में। ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा राइट आंसर। पुर्तगाल की राजधानी कहाँ है? लिस्बन है, ध्यान रखेंगे। उसके बाद देखिए हाल ही में भारत और किस देश ने तस्करी को नियंत्रित करने के लिए संयुक्त गश्त का आयोजन किया है? तो भारत और नेपाल ने किया है, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। सोमनाथ मंदिर ट्रस्ट के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो ये प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि शीतकालीन ओलंपिक 2022 के दो अलग अलग आयोजनों के लिए क्वालिफाई करने वाले पहले भारतीय एथलीट कौन बने हैं? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, ये है आरिफ अहमद खान और ये जम्मू कश्मीर के हैं, ध्यान रखेंगे आरिफ अहमद खान। उसके बाद देखिए स्वीडन की पहली महिला प्रधानमंत्री कौन बनी है? तो ये बनी है Magdalena Andersson, option number A right answer हो जाएगा। उसके बाद देखिएगा कि निम्नलिखित में से कौन कोविड 19 के खिलाफ भारत का पहला स्वदेशी रूप से विकसित आरबीडी प्रोटीन उप इकाई वैक्सीन है? तो यह है कौन सा फ्रेंड्स बताइए? कार्बेवैक्स। ठीक है, कार्बेवैक्स हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि केंद्रीय बजट 2022-23 के अनुसार वर्ष 2022-23 में राजस्व घाटा अनुमानित है। तो यह राजस्व घाटा जो है यह अनुमानित है कितना? तो सकल घरेलू उत्पाद का तीन दशमलव आठ प्रतिशत। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, दिव्यांग व्यक्तियों के अधिकारों और कल्याण को बढ़ावा देने के लिए किस बैंक ने दिव्यांग कर्मचारी के लिए एक ऐप लॉन्च किया है? तो यह है पंजाब नेशनल बैंक पीएनबी के द्वारा यह लॉन्च किया गया है। उसके बाद देखिए किस देश के राष्ट्रपति ने देश के गेटवे टू हेल एक विकास एक विशाल रेगिस्तान गैस क्रेटर के गैस क्रेटर में दशकों से जल रही आग को बुझाने का आदेश दिया। काफ़ी चर्चा में रहा है गेटवे टू हेल, नर्क का द्वार, ठीक है, तो ये बंद किया है किसने? तुर्कमेनिस्तान ने। ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। उसके बाद देखिए जनवरी 2022 में किस देश ने बाल विवाह को अवैध बना दिया? तो फ्रेंड्स यह देश है कौन सा? तो ये फिलीपींस है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, हाल ही में कौन सा देश अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन में शामिल होने वाला एक सौ सदस्य देश बना है? तो यह देश कौन सा है फ्रेंड्स? तो ये है देश एंटीगुआ और बारबुडा। ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा बारमुडा। उसके बाद देखिएगा कि जनवरी 2022 में बाजार पंजीकरण में तीन ट्रिलियन डॉलर को पार करने वाली दुनिया की पहली कंपनी कौन बन गई है? तो फ्रेंड्स यह कंपनी बन गई है कौन सी? तो ये एप्पल बन गई है। उसके बाद देखिएगा किस देश ने, किस देश के सेना ने, सेना प्रमुख को राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद के द्वारा भारतीय सेना के जनरल की मानद रैंक से सम्मानित किया गया है? तो फ्रेंड्स ये नेपाल के जो सेना प्रमुख हैं इनको किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिएगा कि फिलीपींस निम्नलिखित में से किस फसल के अनुवांशिक रूप से संशोधित वाणिज्यिक उत्पादन को मंजूरी देने वाला विश्व का पहला देश बन गया है? तो ये विश्व का पहला देश फिलीपींस बन गया है गोल्डन राइस के अनुवांशिक रूप से संशोधित वाणिज्यिक उत्पादन को मंजूरी देने वाला। उसके बाद देखिए हाल ही में विश्व बैंक समूह ने निम्नलिखित में से किस प्रमुख रिपोर्ट का प्रकाशन बंद कर दिया है? तो ये आपको पता होगा friends, ease of doing business report को बंद कर दिया है इसने। उसके बाद देखिए बिहार में कोरोना महामारी के को हराने के लिए राज्य सरकार ने किस नाम से एक गतिशील टीकाकरण केंद्र चलाने का निर्णय लिया है? तो राइट आंसर इसका टीका एक्सप्रेस हो जाएगा। उसके बाद देखिएगा कि सर्व पावर योजना किससे संबंधित है? सर्व पावर योजना जो है यह महिलाओं के लिए खोजपूर्ण अनुसंधान में अवसरों को बढ़ावा देने के से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, किस देश ने दुनिया का पहला ड्यूल मोड ड्यूअल मोड कहिए वाहन पेश किया है जो दिसंबर 2021 में सड़कों के साथ साथ रेल पटरियों पर भी चल सकता है, डुअल मोड, ठीक है। यह देश कौन सा है जो ये विकसित किया है? तो फ्रेंड्स यह जो देश है इसका नाम है जापान। उसके बाद देखिए हाल ही में केंद्रीय बंदरगाह नौवहन और जलमार्ग मंत्री द्वारा बंदरगाह संचालन की डिजिटल निगरानी के लिए कौन सा एप्लीकेशन लॉन्च किया गया है? तो यह एप्लीकेशन है my port app. Next question देख लीजिएगा कि आर्थिक समीक्षा 2021-22 के अनुसार अप्रैल नवंबर 2021 की अवधि में भारत का सर्वाधिक वस्तुगत निर्यात किस देश को हुआ है? तो यह किस देश को हुआ है? तो ये राइट आंसर अमेरिका इसका हो जाएगा। उसके बाद देखिए जब कोई व्यक्ति किसी पद को गलत तरीके से धारण करता है तो अनुच्छेद 32 के तहत न्यायालय कौन सा रिट जारी करता है? तो यह अधिकार परीक्षा कुओ वारंटो। उसके बाद देखिए केंद्र सरकार, केंद्र राज्य संबंधों की समीक्षा के लिए पुंछी आयोग का गठन कब किया गया था? तो पुंछी आयोग का गठन वर्ष में किया गया था। उसके बाद देखिएगा कि कौन सा अधिकार वाक्य एवं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता के अंतर्गत शामिल है। तो देखिए फ्रेंड्स, आर्टिकल जो 19 है उसमें छह प्रकार की स्वतंत्रता दी गई है और ये सभी इसमें शामिल हैं। तो उपरोक्त में से एक से अधिक इसका राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद के निम्न में से किस अनुच्छेद में यह उपबंध है कि राज्य के नीति निर्देशक तत्व न्यायालय द्वारा लागू नहीं किया जा सकता है, न्यायालय में परिवर्तनीय नहीं है, तो यह अनुच्छेद 37 है। भारत के राष्ट्रपति ने जिस एकमात्र मामले में अपने वीटो शक्ति का प्रयोग किया था वह था, तो वह था भारतीय डाक विधेयक और 1986 में ज्ञानी जैल सिंह जी ने इस पर जो है वीटो का प्रयोग किया था। उसके बाद देख लीजिए कि कौन सा ऐसा राज्य है जहां राज्यसभा सीटों की संख्या समान नहीं है। आंध्र प्रदेश में 11 है, मध्य प्रदेश में 11 है, गुजरात में 11 है, महाराष्ट्र में 19 है। तो ये समान नहीं है, बाकी सभी समान है। उत्तर प्रदेश में सबसे ज़्यादा 31 है, बिहार में 16 है, इसको ध्यान रखेंगे। पहली बार परिसीमन आयोग का गठन कब किया गया था? तो पहली बार परिसीमन आयोग का गठन जो है 1952 में किया गया था। उसके बाद देखिए, एक ही व्यक्ति दो या दो से अधिक राज्यों का राज्यपाल बनाने संबंधी प्रावधान किस संविधान संशोधन द्वारा किया गया? तो ये किया गया आपका सातवां संविधान संशोधन के द्वारा। ये जो इक्कीसवां है इसके तहत सिंधी को आठवीं अनुसूची में जोड़ा गया था। इकतीसवां संशोधन जो है इसमें लोकसभा में जो प्रतिनिधित्व था 525 से बढ़ा करके 545 किया गया और केंद्र शासित प्रदेश का प्रतिनिधित्व 25 से घटा करके 20 कर दिया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों को पद से हटाया जाना संबंधित प्रावधान किस देश के संविधान से लिया गया है? तो फ्रेंड्स ये लिया गया है संयुक्त राज्य अमेरिका से। फ्रेंड्स थोड़ा मैं जल्दी जल्दी जो है कंप्लीट करा दूंगा क्योंकि वीडियो लंबी हो जाएगी तो बहुत लोगों को असुविधा होती है, तो थोड़ा सा आप लोग कंप्रोमाइज़ कीजिएगा। संविधान के किस भाग को भारत का मैग्ना कार्टा की संज्ञा दी गई है? तो ये जो मौलिक अधिकार है ना भाग तीन में, इसको भारत का मैग्ना कार्टा कहा जाता है। भारत में प्रथम लोक अदालत का आयोजन किया गया था तो गुजरात में किया गया था, ठीक है, इनमें से कोई नहीं, राइट आंसर इसका हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कि भारत में प्रथम प्रशासनिक सुधार आयोग का गठन कब किया गया था? तो ये किया गया था आपका 1966 में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कि संविधान के अनुसार किसी भी राज्य विधानसभा में सदस्यों की संख्या अधिकतम कितनी हो सकती है? अधिकतम 500 हो सकती है। न्यूनतम कितनी हो सकती है विधानसभा में सदस्यों की संख्या? आप जरा कमेंट करके मुझे बताइए। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिएगा कि कौन सा निकाय संवैधानिक है, तो इसमें से कोई भी निकाय जो है संवैधानिक नहीं है, तो उपरोक्त में से एक से अधिक इसका राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद देखिए, आर्थिक समीक्षा 2021-22 में प्रस्तुत आंकड़ों के अनुसार किस राज्य केंद्र शासित प्रदेश के सकल राज्य मूल्यवर्धन में सेवा क्षेत्र का सर्वाधिक योगदान है?
तो ये चंडीगढ़ हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद देखिए वर्तमान में राष्ट्रीय आय की गणना हेतु आधार वर्ष क्या है? तो आधार वर्ष 2011-12 रखा गया है। गरीबी के दुष्चक्र के सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया था? तो प्रोफेसर रेगनर नर्क्स ने किया था, ऑप्शन नंबर बी। उसके बाद देखिए एक देश एक राशन कार्ड योजना को पायलट प्रोजेक्ट के रूप में कौन से राज्य में लागू किया गया है? तो यह आंध्र प्रदेश में और तेलंगाना में लागू किया गया है। उसके बाद देखिएगा कि अवमूल्यन का उद्देश्य होता है तो निर्यात को प्रोत्साहित करना, निर्यात को प्रोत्साहित करना होता है। उसके बाद देखिए उपयोगिता से अभिप्राय है, उपयोगिता से अभिप्राय है, तो उपयोगिता से क्या अभिप्राय है? तो आवश्यकता को संतुष्ट करने की शक्ति। निम्नलिखित में से किसके द्वारा पीपुल्स प्लान का प्रतिपादन किया गया था? तो फ्रेंड्स ये किया गया था एम एन रॉय के द्वारा। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, आरोग्य धारा 2.0 का संबंध प्रमुख रूप से केंद्र के किस योजना से है? तो किस योजना से है फ्रेंड्स? यह है आयुष्मान भारत जन आरोग्य योजना से, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। उसके बाद देखिए थोक मूल्य सूचकांक के स्थान पर उपभोक्ता मूल्य सूचकांक को मुद्रास्फीति माप के लिए किस समिति की सिफारिश पर चुना गया? तो ये कौन सी समिति थी? तो उर्जित पटेल समिति के सिफारिश पर जो है थोक मूल्य सूचकांक के स्थान पर उपभोक्ता मूल्य सूचकांक को मुद्रास्फीति माप के लिए चुना गया था। उसके बाद देखिए भारत में खाद्य सुरक्षा मिशन का आरंभ किस वर्ष हुआ था? तो फ्रेंड्स ये हुआ था 2007 में, ध्यान रखेंगे इंपॉर्टेंट है। खाद्य और सार्वजनिक वितरण विभाग निम्न में से किस मंत्रालय के अधीन आता है? तो फ्रेंड्स यह आता है किस मंत्रालय के अधीन? तो यह उपभोक्ता मामले, खाद्य और सार्वजनिक वितरण मंत्रालय के अधीन आता है। प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना के तहत किसानों को कितने रुपये की राशि दी जाती है? तो कितने रुपये की राशि दी जाती है? तो छः हजार रुपये की। किस संस्था का गठन ब्रेटन वुड्स समझौते के तहत नहीं हुआ था? ब्रेटन वुड्स समझौते के तहत विश्व बैंक और अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष का गठन हुआ था, ब्रिक्स का और विश्व व्यापार संगठन डब्ल्यूटीओ का नहीं हुआ था। तो उपरोक्त में से एक से अधिक इसका राइट आंसर हो जाएगा क्योंकि नहीं पूछा गया है। उसके बाद देखिए हाल ही में बिहार कृषि विश्वविद्यालय द्वारा पराली प्रबंधन के लिए किस मॉडल को पूरे राज्य में लागू करने का निर्णय लिया गया है? तो ये लिया गया रोहतास मॉडल को। उसके बाद देखिए निम्न में से कौन सा युग्म सुमेलित है इसमें से? तो इसमें से हींग जो है ये जड़ से प्राप्त किया जाता है, ये सही है। रबड़ जो है ये तना से रस से प्राप्त होता है। कुनैन जो है ये छाल से, अफीम जो है ये अफीम जो है फ्रेंड्स ये किससे प्राप्त किया जाता है? तो जो पुष्पकली है उससे प्राप्त किया जाता है, जो बीज है ना, फूल जो होते हैं ना उससे। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, तो इसमें से पूछा गया था कि सुमेलित है तो ऑप्शन नंबर ए है। उसके बाद देखिए लाइकेन मिश्रित जीव है जो बने होते हैं, तो ऑब्वियसली आपको पता होगा कवक और शैवाल से। प्रोटीन संश्लेषण में निम्न कोशिकांगों यानी कि सेल ऑर्गेनेज किनकी भूमिका सबसे अधिक होती है?
तो किसकी होती है सबसे ज़्यादा, ये पूछा गया है। तो सही आंसर इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, अंतर्द्रव्य जालिका और राइबोसोम का। उसके बाद देखिए पोलियो का वायरस शरीर में प्रवेश करता है, तो देखिए पोलियो जो होता है ये वायरस से होता है और यह दूषित भोजन तथा जल से शरीर में प्रवेश करता है। बीएमडी परीक्षण किसकी पहचान के लिए किया जाता है? बोन मिनरल डेंसिटी, तो ये ऑस्टियोपोरोसिस जो रोग है, हड्डी से संबंधित रोग, इसी की पहचान के लिए। निम्नलिखित में से किसके निर्माण में फिनॉल तथा फॉर्मल्डिहाइड का उपयोग किया जाता है? तो ये बेकेलाइट किस्त में, ठीक है, बेकेलाइट का यूज जो है इलेक्ट्रिक वस्तुओं में किया जाता है, स्विच वगैरह बनाने में। उसके बाद देखिए कि पुस्तक फिलोसफी जूलॉजिकल किसने लिखी है? ये पुस्तक का नाम है फिलोसफिक जूलॉजिकल, तो इसको लिखा है किसने फ्रेंड्स? लैमार्क ने। ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा राइट आंसर, लैमार्क ने लिखा है। उसके बाद देखिए निम्नलिखित में से कौन सा वास्तविक रूप से मछली है? तो वास्तविक रूप से मछली जो है इसमें सी हॉर्स हो जाएगा। पूछा जाता है स्टार फिश क्या है, तो ये इकाइनोडर्मेटा संघ के अंतर्गत आता है, स्टार फिश, तारा मछली। उसके बाद देखिए जंपिंग जीन के सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया था? तो जंपिंग जीन का प्रतिपादन जो है ये क्या था? बारबरा मैकलिंटॉक ने। ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। मानव शरीर में पाए जाने वाले तत्वों का सही क्रम क्या है मात्रा के अनुसार? तो सबसे ज़्यादा जो इसमें पाया जाता है वो क्या पाया जाता है? तो ये ऑक्सीजन, फिर कार्बन, हाइड्रोजन, नाइट्रोजन और कैल्शियम, ये क्रम सही दिया गया है। उसके बाद देखिएगा कि कौन सा युग्म पादप हार्मोन के संबंध में सही सुमेलित नहीं है। तो देखिए ऑक्सीजन जो है यह फल पकाने वाला नहीं, फल पकाने वाला हार्मोन जो है यह एथिलीन है। कौन सा है? एथिलीन है। तो सुमेलित नहीं है, तो ऑप्शन नंबर ए जो है यह सुमेलित नहीं है। उसके बाद सभी सुमेलित हैं। निम्नलिखित में से कौन से युग्म सुमेलित नहीं है? तो देखिए ये सभी के सभी सुमेलित हैं। विटामिन बी वन को थायमिन कहा जाता है, विटामिन बी थ्री को नियासिन, विटामिन बी सेवन को बायोटिन, विटामिन बी इलेवन को फॉलिक एसिड। तो उपयुक्त में से कोई नहीं राइट आंसर हो जाएगा क्योंकि सभी सुमेलित हैं। उसके बाद देखिएगा कि श्वसन क्रिया में वायु के कौन से घटक की मात्रा में कोई परिवर्तन नहीं होता है, तो राइट आंसर इसका नाइट्रोजन हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए। उसके बाद देखिएगा कि वृक्ष से प्रति घंटा औसत रक्त प्रवाह होता है, तो प्रति घंटा बहत्तर हजार सीसी रक्त का प्रवाह होता है। उसके बाद देखिए शीतल पेय पदार्थों जैसे कोला में पर्याप्त मात्रा में होती है, तो कोला में कैफीन जो होता है पर्याप्त मात्रा में होता है। परमाणु संरचना में अवयव का होता है, तो इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन सभी होते हैं। Option number D right answer इसका हो जाएगा। उसके बाद देखिए न्यूक्लियस पूछेगा तब प्रोटॉन और न्यूट्रॉन होगा। भौतिक परिवर्तन यानी कि फिजिकल चेंज के संबंध में निम्न से कौन सा कथन गलत है? तो देखिए भौतिक परिवर्तन प्रायः अनुत्कर्मणीय होता है। भौतिक परिवर्तन जो होता है यह अनुत्कर्मणीय नहीं उत्कर्मणीय होता है, यानी कि फिर से इसको उसी स्टेट में लाया जा सकता है, उसी स्टेज में, अनुत्कर्मणीय है। ठीक है, चलिए ये उत्कर्मणीय होता है, ये गलत है। अनुत्कर्मणीय होता है, ये गलत है। यह उत्कर्मणीय होता है, ठीक है, फिर से इसको उस स्टेज में लाया जा सकता है, ऑप्शन नंबर सी। जैसे जल बर्फ बन गया, फिर बर्फ से वो पानी आ जाएगा, तो ये उत्कर्मणीय होता है, न कि अनुत्कर्मणीय। उसके बाद देखिए कौन सा एक में सही सुमेलित नहीं है, तो इसमें से देखिएगा कॉपर का सिनेबार नहीं है, सिनेबार जो है ये एच जी का है, मरकरी का है, तो ऑप्शन नंबर बी सुमेलित नहीं है। उसके बाद देखिए कौन सा स्नेहक लुब्रिकेंट के रूप में प्रयोग किया जाता है, तो इसमें से ग्रेफाइट का इस्तेमाल किया जाता है लुब्रिकेंट के रूप में। बाहर के अनुसार पानी में हाइड्रोजन का प्रतिशत, तो पानी में हाइड्रोजन का प्रतिशत ग्यारह दशमलव एक एक प्रतिशत हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि कौन सी गैस नोबल है, तो नोबल गैस कौन कौन सी होती है, helium, neon, argon, xenon, radon, krypton, ये सभी होती है, ठीक है। तो नोबल गैस इसमें से हीलियम, रेडॉन, तो एक से अधिक हो जाएगा। फोटोग्राफी में प्रयुक्त होने वाले हाइपोविलियन जलीय विलयन है, तो यह सोडियम थायोसल्फेट का है, ऑप्शन नंबर ए। उसके बाद देखिए निम्नलिखित में से कौन बहुलक बुलेट प्रूफ खिड़की बनाने में उपयोग होता है, तो यह है पॉलीकार्बोनेट। अगला प्रश्न देख लीजिएगा कि कौन सा संक्षारण का उदाहरण है, तो सिल्वर पर काले रंग की परत बनना बिल्कुल है, तांबे के हरे रंग का परत बनना ये भी संक्षारण के एग्जाम्पल है, लोहे पर भूरे रंग की परत ये भी संक्षारण है, और मैग्नीशियम का तार जलना ये भी एक प्रकार का संक्षारण ही है। तो सभी हो जाएगा उपयुक्त में से एक से अधिक। कौन कठोरतम धातु है, देखिए यहाँ मेटल पूछा गया तो प्लेटिनम हो जाएगा। सबसे कठोर पदार्थ पूछा जाता तो ये हीरा होता है। उसके बाद देखिए जो सोल्डर है वो किसका मिश्र धातु होता है, तो सोल्डर जो होता है वो टीन और लेड का मिश्र धातु होता है। उसके बाद देखिएगा कि एसिटिलीन के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो देखिए वेल्डिंग उद्योग में इसका उपयोग होता है, बिल्कुल सही है। यह प्लास्टिक का निर्माण हेतु कच्चा माल है, सही है। कैल्शियम कार्बाइड और पानी के मिश्रण पर इसकी सुगमता से प्राप्ति होती है, ये भी सही है। एक दो तीन ये तीनों जो है सही दिए गए हैं। उसके बाद देखिए दक्षिण पूर्व एशिया के एकमात्र लैंडलॉक्ड कंट्री कौन है, भू आबद्ध देश कौन सा है, तो ये लाओस है। उसके बाद देखिए एक तरफ जनजाति है, दूसरी तरफ उनके क्षेत्र दिए गए हैं। तो पूछा गया कौन सुमेलित नहीं है, तो एनू जनजाति जो है ये दक्षिण कोरिया में नहीं जापान में पाई जाती है, तो ये सुमेलित नहीं है, बाकी सभी सुमेलित हैं। भूमध्य रेखा कितने देशों से होकर के गुजरती है, तो भूमध्य रेखा जो है यह तेरह देशों से होकर के गुजरती है। उसके बाद देखिए निम्नलिखित जलधाराओं में से कौन सी ठंडी जलधारा है, तो ये सभी के सभी जो है ठंडी जलधारा है, तो उपयुक्त में से एक से अधिक इसका राइट आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से किस राज्य में सर्वाधिक पायराइट पाए जाते हैं, तो सर्वाधिक पायराइट बिहार में पाया जाता है। गरजता चालीसा, प्रचंड पचासा और चीखता साठा क्या है, तो ये पछुआ पौने हैं ये सभी।
उसके बाद देखिए ग्रेट सैंडी, ग्रेट विक्टोरियन, उसके बाद गिब्सन, ये सभी मरुस्थल जो है कहाँ पाए जाते हैं? तो ये ऑस्ट्रेलिया में। उसके बाद देखिए कौन सा राज्य यूरेनियम का सबसे बड़ा उत्पादक है? तो सबसे बड़ा उत्पादक आंध्र प्रदेश हो जाएगा। अंडमान निकोबार द्वीप समूह की सबसे ऊंची चोटी किस भाग में स्थित है? तो ये सैंडल पीक जो है यह कहाँ स्थित है फ्रेंड्स? तो सैंडल पीक उत्तरी अंडमान में। उसके बाद देखिएगा कि निम्नलिखित में से बिहार के किस जिले में सर्वाधिक वर्षा होती है? तो सर्वाधिक वर्षा किशनगंज में होती है। निम्नलिखित में से वह कारक नहीं है जो किसी क्षेत्र की जलवायु को नियंत्रित करता है। तो यह कारक जो नहीं है कौन सा? तो यह हो जाएगा आपका औसत वर्षा। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, एशिया महादेश का सबसे बड़ा द्वीप, एशिया महादेश का, तो ये बोर्नियो हो जाएगा। विश्व का सबसे बड़ा ग्रीनलैंड हो जाएगा। उसके बाद देखिए तुजू दर्रा भारत के किस राज्य में स्थित है? तो तुजू दर्रा जो है यह मणिपुर में और म्यांमार के बॉर्डर पर है, तो मणिपुर हो जाएगा। 141 का और 150 तक में मैथ है, मैं आंसर फटाफट आपको बताते चलता हूँ, ठीक है फ्रेंड्स, आप लोग इसको सॉल्व कर लीजिएगा। और फ्रेंड्स प्लीज़ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कर दीजिए और इसे शेयर कर दीजिएगा, ठीक है। मैं रेगुलर आपके लिए जो भी कंटेंट आपको नहीं मिल पाते हैं उस तरह के कंटेंट मैं कोशिश करूंगा कि आपके लिए मैं फ्रेंड्स ले करके आऊँ, ठीक है। चलिए उसके बाद 145 का देख लीजिए, 145 का भांजी हो जाएगा। 146 का जो है ये आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। 147 का जो हो जाएगा ये आपका हो जाएगा 8%। 148 का nine root three centimetre square हो जाएगा और 149 का जो है 60 लीटर हो जाएगा और 150 का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा ये सात सौ चौरासी हो जाएगा, ठीक है फ्रेंड्स। शेयर कर दीजिएगा, लाइक कर दीजिएगा।